जिस तरह जीवन एक सत्य है, ठीक प्रत्येक व्यक्ति को ये भी भली भानती पता है कि मृत्यू भी एक ऐसा सत्य है, जिसे कोई जितना मर्जी जुठला दें, परन्तु इसे बदला नहीं जा सकता, कहने का अर्थ है कि जिसने इस प्रित्वी पर जन्म लिया है, उसे एक न ए में से बहुत से लोगों ने कई बार अपने बड़े बुजर्गों से कहते सुना होगा कि कि मृत्यू के बाद मनुष्य शरीर की आत्मा 13 दिनों तक अपने घर में रहती है, मगर ऐसा क्यों इस बारे में क्या किसी ने सोचा है, अगर नहीं, तो चलिए आज आज आपको इस से संबंधित जानकारी बताते हैं और जानते हैं कि आखिर क्यों मृतक शरीर की आत्मा 13 दिनों तक अपने घर में भटकती रहती साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि 13 दिनों तक मृतक के नाम का पिंददान क्यों किया जाता है, बता दें कि गरुर पुरान में इस बारे में विस्तार से बताया गया है, गरुर पुरान में बताया गया है कि जब किसी व्यक्ति की मृत्यू होती है तो यमराज के यमदूत उसे अपने साथ यमलोक ले जाते हैं, यहां उसके अच्छे और बुरे कर्मों का हिसाब होता है और फिर 24 घंटे के अंदर यमदूत उस प्र परिजनों को पुकारती रहती है, लेकिन उसकी आवाज को कोई नहीं सुन पाता, यह देखकर मृत व्यक्ति की आत्मा बेचैन हो जाती है और जोर-जोर से चिलाने लगती है, इसके बाद आत्मा अपने शरीर के अंदर प्रवेश करने की कोशिश करती है, लेकिन यमदूत के पास बंदिश होने के कारण वह मृत शरीर में प्रवेश नहीं कर पाती, इसके अलावा गरूर-पुरान की माने तो जब यमदूत आत्मा को उसके परिजनों के पास छोड़ जाती है, तो उस समय उस आत्मा में इतना बल नहीं होता कि वो यमलोग की यात्रा तै कर पाए गरूर-पुरान के अनुसार किसी भी मनुष्य के मृत्यू के बाद जो दस दिनों तक मकिया जाता है, उससे मृतक आत्मा के विभिन अंगों की रचना होती है, और जो ग्यारहवे और बारहवे दिन पिंडदान किया जाता है, उससे मृतक आत्मा रूपी शरीर का मास और त्वचा का निर्मान होता है और जब तेरहवे दिन तेरहवी की जाती है तो उस दिन मृतक के नाम का पिंददान किया जाता है उसी से ही वो यमलोक तक की यात्रा तै करते हैं अर्थात मृत्यू के बाद मृतक के नाम का जो पिंददान किया जाता है उसी से ही आत्मा को मृत लोक से यमलोक तक यात्रा करने का बल मिलता है इसलिए ही गुरुर पुरान में बताया गया है जब किसी मनुष्य की मृत्यू हो जाती है तो उसकी आत्मा तेरह दिनों तक महीने याने की एक साल का वक्त लगता है इतना ही नहीं मान्यता के अनुसार तेरह दिनों तक मृतक के नाम का किया गया पिंददान उसके एक वर्ष के भोजन के समान होता है पिंददान न किया जाए तो क्या होगा इसके अलावा बता दें अक्सर लोगों के मन में ये सवा ज्वाल भी जरूर आता है कि अगर किसी मृति व्यक्ति के नाम का पिंददान नहीं किया गया तो क्या होता है तो दोस्तों आपको बता दें कि इसका भी वर्नन गरूर पुराण में किया गया है. जी हाँ, जिस मृतक व्यक्ती का पिंददान नहीं किया जाता। यमदूत उसे 13 दिन जबरगस्ती घसीते हुए यमलोग की ओर ले जाते हैं और मृतक व्यक्ती की आत्मा को इस दोरान काफी कश्ट उठाना पड़ता है। इसलिए हिंदू धर्म में मनुष्य की मृत्यू के तेरह दिनों तक पिंददान करना आवश्यक माना गया है। इसके अलावा आपको बता दें कि 13 दिन परिजनों के द्वारा मृतक व्यक्ती के नाम का जो भोज करवाया जाता है। अगर वह कर्ज लेकर किया जाएं तो मृत व्यक्ती की आत्मा को शांती नहीं मिलती। इतन कोई कश्ट नहीं देते और जो व्यक्ती बुरे कर्म करते हैं, उसकी आत्मा को यमदूत यात्रा के दौरान कई यात्नाई देता है और आत्मा को कई कश्ट भोगने पड़ते हैं।